हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में मॉडल सेट नंबर 11 देखने वाले हैं। किरण पब्लिकेशन का practice set number one to ten तो करवा ही दिया गया था। आज का सेट नंबर 11 को आप देख लीजिए। जो लोग नए होंगे एक बार आप प्लेलिस्ट में आकर देख लीजिएगा। आपके बिहार सचिवालय के लिए 60 प्लस प्रैक्टिस सेट अपलोड हो चुका है, जो कि आपका पहले भी बोला जा चुका है। थर्ड फोर्थ जुलाई तक में आपका bssc के लिए 60 प्लस प्रैक्टिस सेट अवेलेबल है, जिसमें से कि आपका किरण पब्लिकेशन का ध्यान दे दीजिएगा थोड़ा सा। किरण पब्लिकेशन का टोटल सेट नंबर 11 आज आप देख रहे हो, उससे पहले 10 तक हो चुका है। प्लेटफॉर्म वॉल्यूम 1 का सेट नंबर 20 तक कंप्लीट करवा दिया गया है। क्राउन पब्लिकेशन का 15 सेट था, वो आपका हो चुका है। और आपका जो एडुटोरिया का एडुटेरिया का जो आया था सेट वॉल्यूम फर्स्ट, उसमें भी टोटल 15 सेट था। टोटल आप काउंट करेंगे 60 आपका हो चुका है। सिक्सटी फर्स्ट नंबर आज आप देख रहे हो। bssc के लिए इसके अलावा और भी काफ़ी सारा मटेरियल आपके लिए अवेलेबल है, तो आप एक बार प्लेलिस्ट में आकर ज़रूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। आप में से किसी को अगर क्लास का पीडीएफ चाहिए होगा, टेलीग्राम का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आराम से टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे 3000 से ज़्यादा लोग हैं जो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर चुके हैं। आप ABC ACADEMY सर्च भी कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आप में से कोई टेलीग्राम यूज नहीं करते हैं, आपको स्क्रीन पे नंबर शो कर रहा है, आप नंबर के थ्रू भी क्लास का पीडीएफ ले सकते हैं। बट कोशिश करिए अगर आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि आप समझिए 60 प्लस प्रैक्टिस सेट अब सेंड करना आपके व्हाट्सएप पे भी काफ़ी ज़्यादा मतलब आपके लिए भी मतलब कहिए कि थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा चेक करना। और अगर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे आराम से वहाँ से पीडीएफ लेकर जब जिस भी क्लास का पढ़ना होगा आप आराम से पढ़ सकते हैं। व्हाट्सएप पे आपका डिलीट वगैरह हो सकता है, बहुत सारा कुछ प्रॉब्लम आता है, बट टेलीग्राम पे हमेशा के लिए आपके पास रह जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए। नीति आयोग में नीति से क्या तात्पर्य है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर आपका first right answer, national institution for transforming India इसका राइट फॉर्म होता है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए बिहार सचिवालय के लिए आपको ऊपर आई बटन में लिंक मिलेगा और आप प्लेलिस्ट में आकर देखिएगा। लूसेंट ऑब्जेक्टिव जो आपके लिए करवाया गया था वो उसमें आपको शॉर्ट से लॉन्ग फॉर्म और लॉन्ग फॉर्म में जैसे आपका कि आई का नीति में आई का क्या मतलब होता है, टी का क्या मतलब होता है, उसका क्लास आपको दे दिया गया है। स्पेशली आपके bssc के लिए ही क्लास को प्रोवाइड करवाया गया है। एक से दो क्वेश्चन हर एक प्रैक्टिस सेट में आपको दिखने दिख जाएगा, उसे इसीलिए आप देख लीजिएगा, उस पर अपना कमांड कर लीजिएगा। हर एक टॉपिक वाइज भी आपको क्लास प्रोवाइड करवा दिया जा रहा है। तो ये आप समझ गए, ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे जो है आपका राइट आंसर था। नंबर सेकंड देखिए, बैंक में जमा की गई रकम जिसे पूर्व निर्धारित समयावधि से पूर्व आहरित नहीं किया जा सकता है, मतलब नहीं आप ले सकते हैं, उसे क्या कहा जाता है। नंबर थर्ड हो जाएगा राइट आंसर, सवाद साव, सावधि उसे आप जमा कहते हैं, ठीक है। देखिए बैंक में जमा उस तरह का पैसा जो समय से पहले आप नहीं निकाल सकते हैं उसे सावधि जमा के रूप में कहा जाता है। यानी कि आप उसे जानिए, जिसे आप एफडी कहते हैं। एफडी से आप जरूर समझ गए होंगे ना, फिक्स्ड डिपॉजिट फिक्स डिपॉजिट को ही आप कहते हैं सावधि जमा, नाम ये ध्यान रख लीजिएगा, याद रखिएगा। नंबर थर्ड है, बताना था यहाँ पे कि उपाय एवं युक्तियां आरबीआई के द्वारा प्रावधान किए गए अग्रिमों का भार है, किस चीज़ के लिए है ये बताना था, तो ऑप्शन नंबर थर्ड राज्य सरकार के लिए होता है, ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न संघीय सरकार के करों में से कौन सा सर्वोच्च वार्षिक आमद देता है? देखिए यानी कि आप आमदनी जो देता है ना उसके बारे में कहा है, तो ठीक है। नंबर यहाँ पे जो आपका थर्ड है ना, कॉरपोरेशन कर तथा आय कर, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में केंद्र सरकार के कर में ना सबसे ज़्यादा अगर कहिए कि योगदान रहता है तो वो निगम कर का रहता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। भारत सरकार का जो कुल राजस्व होता है ना उसमें निगम कर का जो 39% है, ध्यान रखिएगा 39% ये आपका निगम कर का ही मतलब के थ्रू आता है। और इसके बाद अगर आय कहिएगा, आय है और उत्पाद में ना 18% के आसपास का ये योगदान रहता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे आपने, ठीक है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। राजस्व के बारे में था ना, तो यहाँ पे एक बात समझिए, यहाँ पे राजस्व कर भी आता है, ठीक है। तो एक बात आप याद रख लीजिएगा, लास्ट वाले क्लास में भी कहा गया था, राजस्व कर्मचारी वगैरह का पोस्ट बिहार सचिवालय का काफ़ी बेस्ट रहता है। अभी से अपना बेस्ट दीजिए, तैयारी करिए। एडमिट कार्ड या फिर एग्जामिनेशन का डेट देने के बाद तैयारी करने का मत सोचिएगा, यकीन मानिए अगर उस टाइम आप सोचेंगे तैयारी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एडमिट कार्ड देने के बाद आपको पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा। अगर हाँ अभी से तैयारी आपका बेस्ट रहेगा तो बहुत मज़ा आएगा, बट अभी से नहीं रहेगा तो उस वक्त आप बहुत ज़्यादा बोर फील करेंगे। मेरा बात ये याद रख लीजिएगा आप लोग। यहाँ पे बताना है कि किसका संबंध पंचायती राज से है, तो ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा राइट आंसर। बलवंत राय में जो ये समिति था ना, इसका किस था, उन्नीस सौ सत्तावन में आपका आया था ना बलवंत राय समिति, इन्होंने त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का मतलब गठन करने के बारे में इन्होंने ही बताया था। निम्न में से क्या व्यक्ति स्वातंत्र्य का संरक्षण करता है, नंबर यहाँ पे बताइए, राइट आंसर क्या होगा सिक्स का, तो ऑप्शन नंबर जो थर्ड है ना, बंदी प्रत्यक्षीकरण हो जाएगा यहाँ पे आपका राइट आंसर। शून्य काल बताइए क्या होता है, पहले भी बहुत बार आपको बताया जा चुका है। नंबर सेकंड होगा जब सर्वाधिक महत्व के विषयों को उठाया जाता है, यानी कि ये जो है ना शून्यकाल 12 बजे स्टार्ट होता है, ध्यान रखिएगा। टाइम अगर पूछेगा तो 12 बजे आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है, शून्यकाल। नंबर एट है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। नंबर नाइन है, बिहार के कौन से जिले की सीमा नेपाल के साथ नहीं मिलता है, इन सब में से बताना है। तो नंबर यहाँ पे देखिए फोर आपका है राइट आंसर हो जाएगा ना, ये जहानाबाद की सीमा नहीं लगती है। बिहार का सात जिला जैसे कि पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज जो है ये नेपाल से अपना सीमा साझा करती है। सिंधु सभ्यता का प्राचीन बंदरगाह कौन सा था, नंबर सेकेंड आपका हो जाएगा लोथल, आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है।
देखिए खंभात की खाड़ी में ना साबरमती का जो सहायक है भोगवा नदी, इसी के साथ ये लोथल का जो यह ना मतलब प्रयोग कहिए कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग सबसे पहले बंदरगाह के रूप में किया करते थे। नंबर सेकंड आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे बताइए कि सबसे मतलब कि ये कौन सा कार्यक्रम मतलब कौन कौन सी जो घटना वगैरह है ये कब हुई थी, आपको यहाँ पे सेट करना है। तो देखिए नंबर फोर आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि साइमन कमीशन पहले, फिर आपका हो जाएगा इसके बाद कौन सा प्रथम गोलमेज सम्मेलन, फिर आपका गांधी इरविन समझौता और इसके बाद लास्ट में सामुदायिक अवार्ड जो है। भारत में पुर्तगालियों से गोवा को मुक्त कराया था, कब कराया गया था? नंबर थर्ड हो जाएगा राइट आंसर, आंसर 1961 में मुक्त कराया गया था। डेट अगर आपसे पूछेगा तो 18 और 19 दिसंबर आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। इस दिन क्या हुआ था, गोवा को मुक्त कराया गया था, किससे? पुर्तगालियों से कराया गया था। नंबर थर्टीन है, एक खगोलीय इकाई निम्न में से बताइए कि निम्न के बीच औसत दूरी होती है, किसके किसके बीच? नंबर फर्स्ट पृथ्वी और सूर्य के बीच होती है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य की एक परिक्रमा करने में अधिक समय लेता है? नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर सेकेंड हो जाएगा, बृहस्पति सबसे लेता है ज़्यादा, ठीक है। ये अगर पूछेगा ना तो देखिए बृहस्पति ना नॉर्मली अगर आपसे पूछे तो आपको कितना किलोमीटर, चलिए या आप बताइएगा तो कमेंट करके अगर आपको जवाब पता हो कि बृहस्पति जो है ना सूर्य की एक परिक्रमा, परिक्रमा यानी कि घूमने में ना कितना टाइम लेता है, कमेंट करके आप बताइएगा क्या राइट आंसर आपका होगा। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। यदि आप तूतीकोरिन, पार, पारादीप, कांडला और मैंगलोर जाते हैं तो निम्न में से किस ओर से आपको होकर नहीं जाना पड़ता है, ये आपसे पूछा है, बताइए। यहाँ पे ना देखिए, यहाँ पे ना आपका ये समझिए किस होकर नहीं जाना पड़ता है, नहीं होगा, ठीक है। ये गलत है, मेरे हिसाब से क्वेश्चन गलत है, क्योंकि आपको अगर पता हो तो ये सारे जगह जाने के लिए आपको केरल से गुजरना पड़ता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या होना था, ये होना था कहाँ से जाना पड़ता है, ठीक है। तो देखिए अगर आप तूतीकोरिन जो कि आपका कहाँ पर है ये आप जान लीजिए तमिलनाडु में, ठीक है, जगह भी पता चलना चाहिए आपको। ये जो आपका पारादीप है ये आपका उड़ीसा में है। कांडला के बारे में आप पता है आपको गुजरात में हो जाएगा। मैंगलोर जो है आपका ये आपका कर्नाटक में है, ठीक है। कर्नाटक अगर जाए कोई इंसान जाता है ना तो ध्यान रखिएगा उसे केरल से होकर गुजरना पड़ेगा, ठीक है। किस बजट में किसान टीवी की घोषणा की गई थी? ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट हो जाएगा 2014-15 में, बहुत बार आपको बताया जा चुका है। भारत के उत्तरी मैदानों के, के बृहद क्षेत्र में प्रसरित मतलब प्रसारित जो मृदा है वो कौन सी है? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा राइट आंसर, जलोढ़ मिट्टी है, काफ़ी बार बताया जा चुका है। यहाँ पे कौन सा महायान बताना है कि बौद्ध दर्शन तथा हीनयान बौद्ध दर्शन के बीच सर्वाधिक बुनियादी अंतर बताता है, तो आपका right answer option number third हो जाएगा, देव एवं देवियों की पूजा सही जवाब हो जाएगा। मधुबनी लोक चित्रकला की एक शैली है। यहाँ पे बताना है कि भारत के किस राज्य से ये राज्य में ये लोक लोकप्रिय है। मधुबनी जो है ना लोक चित्रकला की एक शैली है, कहाँ पर ये चलता है तो आपको पता है कि बिहार यहाँ पे राइट आंसर होना होता है, ठीक है। नंबर फोर राइट आंसर हो जाएगा। नंबर नाइनटीन के बाद ट्वेंटी देखिए, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो मनाया गया था ना उसका डेट आपसे पूछा है, तो नंबर सेकेंड हो जाएगा। 21 जून 2015 से पहला योग योग अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया था। भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ये जो आपके मानिक मानिक शाह थे वही रहे थे। यहाँ पे right answer option number four है सही जवाब। बिहार सरकार के द्वारा ठनका की पूर्व चेतावनी देने के लिए आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा कौन सा ऐप को चालू किया गया है? तो ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। इंद्रव्रत जो है ये आपका चालू किया गया है, ध्यान रखिएगा। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे Bharat Ratna number four right answer है। किस तारीख को तेलंगाना की स्थापना भारतीय संघ के उनतीसवें राज्य के रूप में हुई थी? नंबर ट्वेंटी फोर का right answer option number second हो जाएगा, दो जून 2014 को हुई थी। निम्नलिखित में से कौन सा विश्वविद्यालय 1917 में सेंट्रल हिंदू कॉलेज के साथ अपने प्रथम घटक कॉलेज के रूप में शुरू किया गया था? Option number four right answer, Banaras Hindu विश्वविद्यालय राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे बताना है किस नेता को नेताजी कहा जाता है, ठीक है। नंबर ट्वेंटी सिक्स का बहुत ही ज़्यादा इजी है, option number second Subhash Chandra Bose को आप नेताजी के नाम से जानते हैं। यहाँ बताइए कौन एक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में क्रांतिकारी नेता नहीं थे? तो right answer option number four हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले ये नहीं रहे थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये इन्हें ना इन्हें ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र के ना सुकरात कहे जाते थे, ठीक है। नंबर ट्वेंटी एट पे आइए, बताना है कि जलालुद्दीन मोहम्मद किस नाम से प्रसिद्ध है? तो right answer option number second हो जाएगा, अकबर के नाम से जानते हैं आप इसे। पंद्रह पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को इनकी जो इनका जो मतलब है जन्म हुआ था, ठीक है, अमरकोट में, और सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस ये आपका सोलह सौ पाँच में आगरा में कहिए कि इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। खगोलविद नाम क्या था? वराहमिहिर। और कवि कौन? तो कालिदास। किसके दरबार के हिस्सा मतलब थे? तो नंबर ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट विक्रमादित्य हो जाएगा राइट आंसर। 1917 में चंपारण सत्याग्रह किस राज्य में प्रारंभ हुआ था? Bihar, option number third right answer. अंग्रेजों से आज़ादी के लिए लड़ रहे भारतीयों द्वारा उठाई गई शपथ कि वे सिर्फ भारतीय निर्मित सामानों, विशेष रूप से कपड़ों का उपयोग करेंगे, ये किसका मतलब किस तरह का आंदोलन कहा जाता था? नाम इसका आप क्या देंगे?
तो नंबर आपका यहाँ पे थर्ड हो जाएगा राइट आंसर, स्वदेशी आंदोलन आप जानते हैं। सिपाही जो था ना विद्रोह, ये किस वर्ष हुआ था? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सेकेंड, अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह हुआ था। विश्व में सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान, रेगिस्तान जो है ये कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर सेकेंड सहारा जो है ना वर्ल्ड का सबसे कौन सा गर्म यानी कि हॉट रेगिस्तान है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। इन यहाँ पे बताना है कि इन चारों में से ना कौन सा दर्रा है जो तिब्बत के साथ सिक्किम राज्य को जोड़ने वाली भारत चीन सीमा पर है? तो ऑप्शन नंबर आपका सेकेंड हो जाएगा नाथुला दर्रा, ध्यान रखिएगा। भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा बांध है इन सब में से? नंबर फोर राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में, यानी कि भारत के महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा क्या है, बांध बनाया गया है। पृथ्वी का कठोर बाहरी हिस्सा जिसमें कि क्रस्ट और बाह्य मतलब बाह्यतम जो मेंटल है ना ये शामिल है, उसे आप क्या कहते हैं? नंबर सेकेंड हो जाएगा स्थलमंडल के नाम से आप उसे जानते हैं। काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ऑप्शन नंबर सेकेंड यहाँ पे आपका होगा। देखिए राइट आंसर जो है ना के टू, आप जानते हैं इसके बारे में, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा। स्वीडन की राजधानी का नाम बताना है क्या है? तो नंबर थर्टी एट का बताइए राइट आंसर क्या होगा। स्वीडन की राजधानी आपका हो जाएगा स्टॉकहोम, ठीक है, option number first right answer है। भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने समय के लिए होता है? नंबर थर्टी नाइन का यहाँ पे आपको पता है पाँच वर्षों का होता है, ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। किसी नए राज्य के गठन के लिए भारतीय संविधान की किस अनुसूची में संशोधन करने की आवश्यकता होती है? नंबर सेकेंड हो जाएगा। जो आपका ये प्रथम है ना अनुच्छेद, देखिए किसी नए राज्य के गठन के लिए भारतीय संविधान का जो प्रथम अनुसूची है इसी में संशोधन करने की आवश्यकता होती है। नंबर 41, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद पर नियुक्ति के पात्र बनने के लिए किसी न्यायाधीश को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कितने वर्ष की सेवा देनी होती है? यहाँ पे समझिएगा थोड़ा सा, क्या कह रहा है ना कि सर्वोच्च यानी कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश पद पर अगर नियुक्त किसी इंसान को होना है ना तो उनको किसी न्यायाधीश को, मतलब न्यायाधीश के बारे में कह रहा है कि हाई कोर्ट में कम से कम कितने वर्ष के लिए रहना होता है अगर आपको सुप्रीम कोर्ट में जाना है, जज बनना है तो। नंबर सेकेंड, कम से कम पाँच वर्षों के लिए, ठीक है। यहाँ पे बताइए कौन सा गांधीवादी दर्शन का हिस्सा नहीं है? 42 का right answer option number third हो जाएगा। व्यवसाय नहीं रहा था, अहिंसा, ब्रह्मचर्य और सत्याग्रह ये जो है गांधीवादी दर्शन का हिस्सा था। किस सामाजिक सुधार और राजनेता को प्यार से बाबा साहेब कहा जाता है? तो नंबर थर्ड भीमराव अंबेडकर साहब को क्या कहते हैं? बाबा साहब के नाम से जानते हैं इनको। बिहार सरकार ने U I D A I प्रमाणीकरण के लिए बी ए A A F software launch किया है, ठीक है। कह रहे हैं कि बी ए ए ए एफ में बी का क्या मतलब है, ये आपको फुल फॉर्म शॉर्ट फॉर्म से यहाँ पे क्लास है जो कि आपको बता दिया गया है अभी ही कि इसके लिए क्लास आपका अवेलेबल है। नंबर यहाँ पे आपका सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। बी का अर्थ होता है इसमें बिहार, ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो ऑप्शन नंबर फोर उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। राष्ट्रीय कृषि बाजार, ठीक है, यानी कि एन ए एम क्या है बताइए, तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, कृषि उपज के लिए राष्ट्रीय ई व्यापार है, ठीक है। नंबर फोर्टी सेवन है, भारत द्वारा निर्यात की, की जाने वाली शीर्ष पांच वस्तुओं में से कौन से दो कृषि उत्पाद है? इन सब में से चाहें तो वीडियो को रोक लिया करिएगा, जहां भी आपका यहाँ पे टाइम चाहिए होगा। ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, चावल और चीनी हो जाएगा राइट आंसर। सर्दियों में उगाई जाने वाली फसलें जिनकी वसंत में कटाई की जाती है उनको आप किस नाम से जानते हैं? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट रबी फसल कहा जाता है, ठीक है। सर्दी में उगाया जाता है फसल और वसंत में इसकी कटाई होती है, उसे आप रबी फसल के नाम से जानते हो। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद हाल ही में समाचारों में किन कारणों से था? नंबर 49 का ऑप्शन नंबर देखिए सेकंड जो है ना, यही राइट आंसर है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने इजराइल पर निर्णयों से संबंधित मुद्दों के कारण परिषद छोड़ दी है। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे राइट आंसर है। भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया गया है? नंबर 50 का right answer option number four हो जाएगा, मणिपुर में, ठीक है। आइए यहाँ से नंबर ट्वेंटी फिफ्टी वन से ना साइंस का क्वेश्चन देख लेते हैं। गड़गड़ाहट की आवाज़ की वजह होती है, बताइए गड़गड़ाहट की जो आवाज़ है इसकी वजह क्या होती है? ऑप्शन नंबर सेकेंड, ध्वनि के बादलों और भूमि जैसे कई परावर्तक सतहों से क्रमिक परावर्तन, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा। बताना है कि कौन सा इमारत, इनमें से कौन सा है जो इमारतों को नुकसान पहुंचा सकता है? तो ऑप्शन नंबर थर्ड, सुपरसोनिक विमान से उत्पन्न आघात तरंग जो होता है ना, ये किसको, बिल्डिंग को नुकसान पहुंचा सकता है। नंबर 53 देखिए, दो सतहों की अनियमितताओं का क्या, अनियमितताओं का क्या होता है जो स्थितिज घर्षण के कारण बनता है? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, इंटरलॉकिंग बनेगा, इंटरलॉकिंग होगा, ठीक है। क्या ये इंटरलॉकिंग ही रीजन होता है? देखिए यहाँ पे कह रहे हैं ना, एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित एम और एन, मतलब एक एम है, एक छोटा एम दिया गया है, द्रव्यमान वाली दो वस्तुओं के बीच लगने वाला आकर्षण बल के व्युत्क्रमान, व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्या?
देखिए एम इस यानी कैपिटल और स्मॉल एम जो है ना, दो अलग अलग द्रव्यमान का वस्तु है, ठीक है। यहाँ पे आप ध्यान रख लीजिएगा, एफ जो हो जाएगा ना फोकस, वो आपका क्या होगा, वस्तुओं के बीच लगने वाला बल हो जाएगा, ठीक है। और डी जो आपका है ये क्या है, दो वस्तुओं के बीच की दूरी है। तो यहाँ पे आपसे क्या पूछा है, तो ये आप समझ लीजिए कि एफ इक्वल टू आपका यहाँ पे कैपिटल जी फिर M M by D square, इसे आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर जो सेकेंड है ना, उनके बीच की दूरी का वर्ग हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर 55, एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति जो कि आपका 50 हर्ट्ज है और इसकी तरंग दैर्ध्य 4 मीटर है, ध्वनि तरंग की चाल कितनी है बताना है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले समझिए आवृत्ति आपका कितना दिया हुआ है, 50 हर्ट्ज है ना। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे आप नोटिस करिए, ठीक है, आवृत्ति आपका यहाँ पे दिया हुआ है। इसके बाद आपको पता है कि देखिएगा ध्वनि की जो ध्वनि मतलब तरंग की जो चाल होगा ना, ध्वनि तरंग की चाल बराबर आपका यहाँ पे क्या होगा, तो आवृत्ति गुने आपका तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आवृत्ति है कितना 50 और तरंग दैर्ध्य दिया हुआ है 4 मीटर, ठीक है। इसे आप जब गुना करेंगे तो आपका 200 मीटर पर सेकेंड में राइट आंसर आएगा। तो यहाँ पे देखिए आपका दिया हुआ है, जी हाँ बिल्कुल नंबर फर्स्ट 200 मीटर पर सेकेंड यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नंबर 56 चलिए, कॉन्सर्ट हॉल और सिनेमा हॉल की हॉल का हॉल जो रहता है उसके छत को आप जानते हो कि कैसा बनाया जाता है ताकि ध्वनि का परावर्तन के बाद हॉल के सभी कोनों तक साउंड एक समान पहुंचे, ठीक है। तो कैसा बनना होता है ये आपसे पूछा है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सीधा बनाया जाता है, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पे सीधा कैसे होगा, वक्रीय बनता है ना। ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पे राइट आंसर होगा। देखिए कॉन्सर्ट हॉल और सिनेमा हॉल की छत को ना वक्रीय बनाया जा-, जाता है, क्यों? क्योंकि ध्वनि के परावर्तन के बाद ना सिनेमा हॉल के सभी कोने तक साउंड पहुंच सके, ताकि हर एक जगह पे सेम साउंड पहुंचे और सबको सुनाई दे। मानव शरीर के आंतरिक अंगों की छवियां प्राप्त करने के लिए किस उपकरण में अल्ट्रासोनिक तरंगों का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा अल्ट्रासाउंड स्कैनर, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसका यूज किया जाता है। नंबर 58 है, ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत का दूसरा नाम क्या है? तो right answer option number first ऊर्जा के गैर नवीनीकरण स्रोत हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। आपको पता है ऊर्जा का टोटल दो स्रोत होता है, एक हो, हो जाएगा आपका पारंपरिक और एक होता है गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत।
जल धारण क्षमता में, जल धारण क्षमता से सबसे अधिक होती है, क्या होती है, मतलब किस में होता है ये पूछा है ना, तो आपका चिकनी मिट्टी हो जाएगा, option number third right answer, ठीक है। जल धारण में ना सबसे अधिक होती है क्या, चिकनी मिट्टी में। नंबर सिक्सटी देखिए, बताइए कि मुक्त रूप से गिरने वाले किसी वस्तु के द्वारा अनुभव किया जाने वाला जो त्वरण है, इसके मतलब किसके बताना है कि आ, इसके स्वतंत्र क्या कह रहा है, मुक्त रूप से गिरने वाले किसी वस्तु द्वारा अनुभव किए जाने वाला त्वरण किससे स्वतंत्र होता है, ठीक है, ये होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका द्रव्यमान से, ठीक है। पूछेगा किसके, तो द्रव्यमान से, ऑप्शन नंबर सेकंड। समझिए, मुक्त रूप से गिरने वाले किसी वस्तु के द्वारा अनुभव किए जाने वाला त्वरण इसके द्रव्यमान से स्वतंत्र होता है, ठीक है, option number second right answer. Number sixty one, एक सौ ग्राम वजन की गेंद सत्तर मीटर ऊंचे भवन के शीर्ष पर रखी गई है, गेंद की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, जी का मान यहाँ पे आपका इतना दिया हुआ है। तो देखिए इसे आप सॉल्व करेंगे ना तो थोड़ा सा इसे समझिए, यहाँ पे आपको बताया जा रहा है क्या दिया हुआ है, सबसे पहले ये समझिए। एम आपका दिया हुआ है कितना है, हंड्रेड ग्राम, ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे हैं ना दिया हुआ है। फिर है हंड्रेड ग्राम और आपका यहाँ पे देखिए इसे आप अगर केजी में चेंज करेंगे तो जीरो पॉइंट वन के जी आएगा ना, अगर केजी में करेंगे। फिर आपको इसे अगर, अगर आपको कहिए कि देखिए यहाँ पे स्मॉल जी दिया हुआ है कितना, स्मॉल जी का मान जो भी है ये दिया हुआ है, ठीक है। अब आपको स्थितिज ऊर्जा निकालना है, आपको पता होना चाहिए कि स्थितिज ऊर्जा बराबर आपका हो जाएगा एम जी एच, ठीक है। एम आपका यहाँ पे कितना आया है, जीरो पॉइंट वन आया है, ठीक है। जी है कितना और एच कितना है, इसको आप बस यहाँ पे सेट कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे इसको हटा दिया जा रहा है, स्क्रीन को आपको पता है बहुत दिक्कत होता है इस तरह का क्वेश्चन यहाँ पे बताने में। तो आपका हो जाएगा zero point one into seventy metre ऊंचा है, तो हाइट आपका दिया हुआ है सेवेंटी मीटर, ठीक है, और आपको इंटू कर दीजिएगा कितना, टेन से, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका जो है निकल के आ जाएगा। इसे आप सॉल्व करेंगे तो ये जीरो हटेगा, यहाँ पे वन बाय ऐसे होगा, इस तरह से कट करिएगा तो यहाँ पे यानी कि सेवेंटी ही बच रहा है, तो यानी कि सेवेंटी जूल आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर जो आपका सेकंड है ना, ये आपका बिल्कुल राइट दिया हुआ है, ठीक है। नंबर सिक्सटी टू देखिए, यदि कह रहा है कि पचासी डिग्री तापमान वाले ढाई लीटर गर्म पानी को साढ़े चार लीटर ठंडे पानी के साथ मिलाया जाता है तो संतुलन माप तक पहुंचाने पर ठंडे पानी का तापमान 15 डिग्री बढ़ जाता है। यह मानकर कि कोई ऊष्मा हानि नहीं हुए हुई है, ठंडे पानी का प्रारंभिक मान जो है ना वो बताना है कितना है, ठीक है। इसे आपको सॉल्व करना पड़ेगा, अच्छा खासा लंबा मतलब कहिए कि इसका प्रोसेस है, अगर आपको आता हो सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। आपका राइट आंसर यहाँ पे बता दिया जा रहा है, ऑप्शन नंबर सेकेंड आपका 43 आ जाएगा, ठीक है। देखिए आप लोग एक बात समझिएगा, प्लेटफॉर्म का आप लोग के लिए दो तीन जो क्लास लाया गया था साइंस स्पेशल ना, समझिए इस बात को थोड़ा सा, प्लेटफॉर्म का साइंस के लिए क्लास आपका प्रोवाइड करवाया जा चुका है, उसमें इस तरह का क्वेश्चन है, अभी और भी उसका क्लास अभी आपके लिए आना बाकी है, तो आपको ये सारे सॉल्व करने का तरीका जो है आपको वहाँ पे बता दिया जाएगा, ईजी वे में आप कर लेंगे, ठीक है। अभी एक बात समझ लीजिएगा, आज का डेट आपका है कितना, फोर्थ जुलाई है, समझिएगा जो लोग फोर्थ जुलाई 2022 को देख रहे हो क्लास, अभी ऐसा प्रॉब्लम है कि आपके लिए 10 से 11 तारीख तक फिलहाल प्रैक्टिस सेट और करंट अफेयर्स का ही क्लास कोशिश रहेगा, अगर पॉसिबल हुआ तो आ जाएगा कुछ और भी, बट अभी फ़िलहाल यही दोनों प्रैक्टिस सेट आपके लिए आएगा 10 या 11 जुलाई तक। उसके बाद फिर आपका क्लास जैसे लूसेंट ऑब्जेक्टिव था, साइंस के लिए क्लास आ रहा था, करंट अफेयर्स तो अभी आपका आएगा। इसके अलावा प्रैक्टिस सेट और भी एक दो नया प्रैक्टिस सेट आप लोगों के लिए लेकर रखा गया है, बट अभी क्लास अभी आपके लिए प्रोवाइड करना थोड़ा सा प्रॉब्लम है, मुश्किल है, क्योंकि जहाँ पे रहना होता है, जो मेरा मतलब समझिए कि जहाँ पे आपके लिए क्लास रिकॉर्ड किया जाता है, बनाया जाता है, वहाँ से लगभग फ़िलहाल 400 किलोमीटर के डिस्टेंस पे इस वक्त अभी रहना पड़ रहा है। तो यहाँ पे सारा मटेरियल आपके लिए नहीं है, जितना है उसमें से प्रोवाइड करवा दिया जा रहा है। आप लोग नोटिस किए होंगे अभी लगातार 5-6 दिन तक आप लोगों के लिए क्लास नहीं आया था, काफ़ी सारा मैसेज तो कमेंट में और व्हाट्सएप पे तो खैर इतना सारा मैसेज था कि अच्छा ही है एक तरह से आप लोगों का प्यार था। काफ़ी लोग का एक ही मैसेज था कि सर तबीयत वगैरह ठीक है, कहीं ऐसा वैसा कुछ प्रॉब्लम है क्या, क्लास नहीं आ रहा है। तो देखिए तबीयत तो मेरा प्रॉब्लम नहीं है, बट थोड़ा बहुत था कुछ ऐसा इशू था, क्या है अभी, इसीलिए थोड़ा सा आपको 10 तारीख तक मान लीजिए क्लास के लिए वेट करना पड़ेगा। फिर आपका काफ़ी सारा मैथ्स का भी क्लास आपको बताया गया था, प्रॉमिस भी किया गया था कि मैथ्स का क्लास आएगा। आपने देखा था एडुटोरिया का एक दो सेट का प्रैक्टिस, ये जो आपका मैथ्स का क्वेश्चन था उसे भी मैथ्स और रीजनिंग दोनों सॉल्व करवाया गया था, वो भी आपका होगा, यकीन मानिएगा आपके लिए वो भी क्लास आ जाएगा। बट थोड़ा सा भी आपको और वेट करना पड़ेगा, मैथ्स का क्लास चालू होगा, कंटिन्यू रहेगा, ऐसा मत सोचिएगा मैथ्स का क्लास नहीं आएगा। एक बार स्टार्ट अच्छे से हो जाने का देर है, मैथ्स ही चलेगा, क्योंकि आप लोग अभी तक में 60 प्लस प्रैक्टिस सेट देख चुके हो, अब 60 का भी मैथ्स और रीजनिंग आपके लिए करवाया जाएगा, ठीक है, इसीलिए थोड़ा सा वेट करिए।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 से स्टार्ट कर लीजिए। सीमेंस की इकाई बताइए क्या होता है। Right answer option number third हो जाएगा, विद्युत चालकता आपका राइट आंसर है। नंबर 64 है, किसी वस्तु के वेग का परिवर्तन की जो दर है ना, नियत है, इसका औसत वेग कितना होगा ये आपसे पूछा गया है। नंबर यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा, प्रारंभिक और अंतिम वेग के योग का आधा हो जाता है। नंबर 65 है, मूर का नियम, ठीक है, इंटेल के सह संस्थापक गार्डन मूर के द्वारा दिया गया एक सामान्य नियम है कि चिप पर ट्रांजिस्टरों की संख्या हर महीने में क्या हो जाएगी, दोगुनी हो जाती है। तो बताइए क्या होगा राइट आंसर, बारह महीने में, ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। कितने महीने में अगर पूछेगा तो बारह महीने में दोगुना दोगुना हो जाता है। यहाँ पे बताइए कि कौन सी गैस अत्यधिक जहरीली, गंधहीन, स्वादहीन और रंगहीन इन सब में से है। नंबर थर्ड कार्बन मोनोऑक्साइड हो जाएगा राइट आंसर। नंबर 67 है, अधिक मात्रा की वजह से चॉकलेट सेहत के लिए हानिकारक हानिकारक हो सकता है। नंबर यहाँ पे आपका हो जाएगा सेकेंड राइट आंसर, निकेल। देखिए चॉकलेट में निकेल की मात्रा अधिक होने की वजह से क्या होता है, ये शरीर के लिए नुकसानदायक होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा किसकी मात्रा, निकेल की मात्रा होती है। यौगिक कह रहा है C S three, C S two, C S three का आई यू पी ए सी जो ने, नेम होता है, नाम है, वो क्या होता है, इसे आप किस नाम से जानते हैं, तो ये आपका हो जाएगा propane. Number second right answer. जब अम्ल धातु के कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या बनता है, नंबर फर्स्ट हो जाएगा, इनमें से सभी बनता है, मतलब पानी, नमक, कार्बन डाइऑक्साइड, ये तीनों बनता है, ध्यान रखिएगा। जब कॉपर सल्फेट विलयन लोहे के धातु के साथ अभिक्रिया करता है तो तांबा नमक धातु का निर्माण होता है। यह निम्न में से कौन सी अभिक्रिया होती है, नंबर फर्स्ट एकल विस्थापन अभिक्रिया, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। एथिल अल्कोहल में निम्न को मिलाकर पानी के अयोग, मतलब पानी के योग जो है ये आपका बनाया जाता है। नंबर 71 का ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सेकेंड मिथेनॉल एवं पिरिडीन आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए एथिल अल्कोहल में ना मिथेनॉल और जो आपका पिरिडीन होता है ना, इसे मिला देंगे ना आप तो ये जहर बन जाता है और इसके पीने से इंसान की मृत्यु हो जाती है। नाइट्रोजन के परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या है कितनी है, ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, टोटल सात है। और अगर पूछेगा परमाणु द्रव्यमान तो आपको द्रव्यमान बता देना है कितना, चौदह होगा। कौन सा जीवित पदार्थ उच्च वर्गीय पौधे में जैव पोषण वाहक का कार्य होता है, कार्यवाहक होता है, इस तरह से समझिए। नंबर सेवेंटी थर्ड का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सेकेंड हो जाएगा। देखिए जाइलम ना नॉर्मली मृत कोशिका से ये बनता है और फ्लोएम जो आपका होता है ना ये जीवित कोशिका से बना होता है, ठीक है। जीवित पदार्थ पूछेगा तो आपको फ्लोएम बता देना है और मृत कोशिका से पूछेगा तो आपको जाइलम बताना है, इसे भी आप ध्यान रखिएगा। नंबर 74 बताइए कि मानव तंत्र में प्रति ऑक्सीकारकों का कार्य क्या होता है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे जो थर्ड है ना, यह मुक्त मूलकों के प्रभाव से बचाता है, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या होता है ना कि देखिए ऑक्सीकरण अभिक्रिया में मुक्त मूलक उत्पन्न होता है जिनके के द्वारा कोशिका को क्षति पहुंचती है और श्रृंखला अभिक्रिया करना आरंभ कर देता है, ठीक है। तो प्रति ऑक्सीकारक जो होता है ना, ठीक है, ये प्रति प्रति ऑक्सीकारक जो आपका है यह पदार्थ खुद इन मुक्त मूलक से ऑक्सीकृत हो जाती है, जिससे कि श्रृंखला अभिक्रिया को तोड़ने में ये हेल्प कर देता है। तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे आपका थर्ड है राइट आंसर हो जाएगा। नंबर 75 देखिए, बताना है कि बेसिलस, बेसिलस यूरिनजिएनेंस का जो उपयोग है होता है, क्यों होता है, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड हो जाएगा, जैविक कीटनाशक के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। अभी आपने फ्रेंड्स टोटल 75 क्वेश्चन देखा। नेक्स्ट आपका जो मैथ्स का क्वेश्चन है उसे आप आराम से क्या करिएगा, टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कर ही लीजिएगा, पीडीएफ ले लीजिएगा, सॉल्व करना हो आप कर सकते हैं। अगर आपको bssc की तैयारी करनी हो तो आप एक बार सबसे पहले कहाँ पर, तो प्लेलिस्ट में आकर चेक कर लेंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट में आपके लिए काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट और भी काफ़ी कुछ मटेरियल अवेलेबल है, उसे आप देख लीजिएगा। अगर आपको क्लास आज का अच्छा लगा होगा आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। सचिवालय की तैयारी करनी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिए ABC ACADEMY के साथ।